दोस्तों क्या आपके गूगल ड्राइब से आपका फोटो पर्मानेंटली डिलीट हो चुका है और आप उस फोटो को रिकोवर करना चाहते हैं यहाँ आप मैं जो टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा इसकी मदद से आप 100% उस पर्मानेंटली डिलीट होए फोटो को आप आसानी से रिकोवर कर सकते हैं अगर आप भी पर्मानेंटली होए डिलीट फोटो को वापस लाना चाहते हैं तो फिर वीडियो को लास तक जरू देखिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं चैनल को सस्क्राइब जरू कर लीजे साथ साथ वेल आइकन को वाल पे भी सलेट कर लीजे जिससे के हमारे लेटेस्ट अबडेट वीडियो को नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिलता रहे से पहले Google Drive को open कर लेता हूं इस तरीके से आप भी open कर लिए आप देखेंगे तो माई Google Drive में आपका फोटो यहां पे नहीं दिखाई दे रहा होगा हमारे में इस समय दिखाई दे रहा है आप से गलती से mistakes से यहां से delete हो जाता है जैसे मैं आपको यहां पर करके पहले दिखाता हूं यहां पर पहले फोटो मैं delete कर दे रहा हूं यहां पर सभी फोटो को मैं जल्दी जल्दी डिलीट कर दे रहा हूं यहां पर देख सकते हैं माई ड्राइब में एक भी फोटो नहीं अब दिखाई दे रहा है एक फोटो गया तो गया का आपको एक बार यहां पर त्री ल मिल जाता है पीन में तो अच्छी बात है अगर आपका फोटो 30 दिन के बाद हो गया है मतलब कहने के मतलब वहां से डिलीट हो गया है और आपने 30 दिन तक इसे रिकोवर नहीं किया है तो आपका फोटो यहां से भी परमानेंटली डिलीट हो जाएगा यह आप देखें लिखा हुआ है जबकि आइटम्स आर डिलीटेट फोरेवर अब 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 थर्टी देज मतब तीज दिन के पहले अगर आपने इसे नहीं रिकुर किया तो यह आटोमेटिक यहां से भी डिलीट हो जाएगा अब जिसे मैं यहां पे सभी को यहां से भी मैं डिलीट कर दे रहा हूँ इस तरीके से आप भी अपने देखेंगे तो आपके बीन में भी आपका फोटो नहीं दिखाई दे रहा होगा यहां से भी आपका फोटो डिलीट हो गया है इसे रिकुर करने के लिए आपको यहां से बैक हो जाना होगा आपको एक बाद जो Gmail का प्रोफाइल है यहाँ पे क्लिक करके देख लेना है कौन सा Gmail है कौन सा Gmail का नेम है यह सब देख लेने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना होगा Chrome Browser को उपन कर लिजिए एक चीज़ बता दू Chrome Browser में जो Gmail है वही Gmail आपके Google Drive में होना चाहिए या फिर Google Drive में आपका जो Gmail है जहां से फोटो डिलीट हुआ है ओ Gmail और आपका Chrome Browser का Gmail सेम होना चाहिए अगर नहीं है तो आपने Chrome Browser पे Long Press करके App Info में जा करके यहाँ पे पहले Clear All Data कर दीजी यहाँ पे Space दिखेगा उसके बाद आप यहाँ पे Clear All Data पे क्लिक करके OK कर लिजेगा उसके बाद आप फिर Chrome Browser को Open करके Accept and Continue करके आप यहाँ पे Gmail सलेट कर लिजे जैसे मैं सलेट कर लेता हूँ सलेट कर लेने के बाद Yes कर लिजे Yes कर लेने के बाद आपके Chrome Browser में भी वही Gmail हो जाएगा जो Gmail आपके Google Drive में हुआ जहां से आपका फोटो डिलीट हुआ है इतना सब कर लेने के बाद आपको Chrome Browser के सर्च बार को Open कर लेना है आपको यहाँ पे Type करना है Google Drive Support या पि Google Drive Help यह Type कर लेना है जैसे मैं Type कर ले रहा हूँ Google Drive Google Drive Help मैं Type कर ले रहा हूँ या फिस Support टाइप कर ले जो भी Type करना हो टाइप कर ले जिए जैसे Google Drive Help Type कर ले रहा हूँ उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते है Google Drive Help नाम का दिखी रहा है आपको यहाँ पे Click कर लेना है Click कर लेने के बाद आपका new page open हो जाएगा कुछ इस तरीके से आपको scroll on करते हैं सबसे नीचे चले आना है और आपको यहाँ पर दिखाई दिखाई दिरा contact us का option दिखाई दिरा है contact us पर click कर लेना है contact us पर click कर लेने के बाद कुछ इस तरीके से page open हो जाएगा उपर देख सकते हैं, what can we help with, यहां आप देख सकते हैं, tell us what we can help with, Google Drive से आप क्या help चाहते हैं, जैसे मैं Google Drive से चाहता है, photo require करना, इसलिए type करना होगा, I want to require deleted my photo, आपको यहां पर type कर लेने के बाद, आपको यहां पर next पे click कर लेना है, उसके बाद आपको यहां पर दिखाए चूज़ दी बेस्ट डिस्कृप्षन ऑफ दिस एसू, आप यहां से इनमें से कोई एक चूज़ कर लेज़े, आप यहां पर ज्यादातर अदर को ही चूज़ करियेगा, मैं भी अदर को ही चूज़ कर लेता हूं, चूज़ कर लेने के बाद आपको simple शा next step पे click कर लेना है आपको यहाँ पे दो आपसन दिखाई ता है एक चैट के माध्यम से आप रिकोर कर सकते हैं एक एमिल के माध्यम से मैं यहाँ पे एमिल के माध्यम से दिखा रहा हूँ एमिल में क्लिक कर दे रहा हूँ एमिल पे क्लिक कर लेने के बाद कुछ इस तरीके से page open हो जाएगा उपर देखेंगे तो एक email दिखाई देगा आपको जरूर चेक कर लेना है कि Google Drive में जो email है ये email दोनों same है की नहीं आपके जहां से photo delete हुआ है वाला email same है की नहीं अगर same नहीं है तो आपको Chrome browser के जो email है उसे उस तरीके के email में change कर देना है चेंज कर देने के बाद उसके बाद आपको यहां जो first name दिखाई देगा first name आपके जो email होगा उसके देखेंगे तो first name भी होता है वही first name दिखाई देगा और आपको यहां पे पूछा जा रहा है की आपका photo कहा से delete हुआ है Gmail से डिलिट हुआ है कि Google Drive से आपका Google फोटो से कहां से डिलिट हुआ है Google Drive से हुआ इसलिए Google Drive पे टिक कर लिजेगा टिक कर लेने के बाद आपको यहां पे कुछ भी नहीं करना होगा आपको सीधा Summit पे क्लिक कर लेना होगा submit पे click कलेने के बाद आपका यह जो है आपका submit हो चुका है और Google Drive के पास जा चुका है यहाँ लिखा your email has been sent आपने जो email भेजा है गूगल ड्राइब के पास पहुंच चुका है और तालिस घंटा या फिर बहत्तर घंटा के अंदर या फिर इसके तो तीन दिन बाद ही आपको contact करेगा इसी email के थूँ इस पर आपको message के थूँ आपको message आएगा वहाँ पर बताया जाएगा आप ऐसे से करिए और आपका photo record हो